गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? बढ़िया, ठीक है ठीक है ठीक है। फ्रेंड आज लेंगे सम नंबर फाइव। ये भी टू कॉलम वाला ही है, बैंक का कॉलम है और डिस्काउंट का। सीधी बात है, यानी बैंक थ्रू ट्रांजेक्शन होंगे इसमें। चलो ओपनिंग बैलेंस यानी पे ओवरड्राफ्ट है। देखो friend, overdraft always is a credit balance, I already inform you. तो ये रहा हमारा डेट फर्स्ट और ओवरड्राफ्ट कौन सी साइड पे आएगा, तो क्रेडिट साइड पे। क्लियर है फ्रेंड्स, वो तो हमें पता ही है। Overdraft always has a credit balance. Done. चलो डेट लेते हैं seven. Goods of rupees nine thousand sold at ten percent trade discount. किसको सोल्ड किया हुआ है, तो नीला को। डन। चलो Neela gave a cheque after deducting discount which is deposit in, यानी सोल्ड किया हुआ है तो पैसे आएंगे ही आएंगे, सीधी बात है। तो नाइन थाउजेंड का गुड्स है माइनस टेन परसेंट टी डी है, यानी नाइन हंड्रेड होगा। यानी चेक हमें कितने का मिला होगा, एट वन डबल ज़ीरो। तो सीधी बात है पैसे आ रहे हैं, तो ये रहा सेल्स अकाउंट, क्योंकि कैश सेल्स है तो सेल्स अकाउंट ही लिखेंगे। क्रेडिट होता तो रिकॉर्ड ही कहाँ होता, पैसे आते भी नहीं और जाते भी नहीं। यहाँ तो कैश सेल्स है, वही रिकॉर्ड होगा। डन। चलो सेवन कंप्लीट हो गया फ्रेंड्स हमारा। अब लेते हैं fourteen. Cheque rupees five thousand, cheque of rupees five thousand issued to Narayana, sorry Naina, okay Naina, Naina in full settlement of rupees five zero five zero, यानी हमें नैना को फाइव जीरो फाइव जीरो देने थे, हमने दिए कितने, फाइव थाउजेंड, यानी फिफ्टी रुपीज़ डिस्काउंट मिला हमें। ये रहा, पैसे जा रहे हैं नैना डिस्काउंट में फिफ्टी और चेक अमाउंट है फाइव थाउजेंड। डन। चलो ये तो ईजी है। चलो मैंने पहले बोला कैश और बैंक डेबिट होंगे तो डिस्काउंट भी डेबिट होगा, यानी ये कैश डिस्काउंट हो गया, यानी फिफ्टी रुपीज़ कौन सा डिस्काउंट कंसीडर किया, कैश डिस्काउंट। तो सीधी बात है पैसे के साथ ही है ना ये तो। ये तो कब मिला फिफ्टी रुपीज़ डिस्काउंट, जैसे ही हमने चेक दिया फाइव थाउजेंड का, वही, यानी ये हमने फाइव जीरो फाइव जीरो का अकाउंट सेटल किया। डन। चलो नेक्स्ट, अब लेते हैं फोर्टीन के बाद सिक्सटीन। कमीशन इलेवन हंड्रेड पेड किया हुआ है चेक से, तो वो भी पैसे जा ही रहे हैं, तो ये रहा कमीशन इलेवन हंड्रेड। डन, क्लियर। चलो नेक्स्ट, यानी ये भी पैसे जा रहे हैं, debit what comes in, credit what goes out, पैसे जा रहे हैं, कमीशन पेड किया हुआ है, एक्सपेंसेस है बिजनेस के लिए। डन। चलो next twenty. Vipul has given a cheque of rupees eleven thousand toward the amount payable of rupees one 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 two five, यानी हमें विपुल से कितने लेने थे, वन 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 टू फाइव, हमें चेक कितने का मिला, इलेवन थाउजेंड का, पैसे आ रहे हैं तो डेबिट what comes in, तो डेबिट साइड आएगी एंट्री ये वाली। कितना रुपीज़ का डिस्काउंट होगा, ट्वेंटी वन ट्वेंटी फाइव का, सीधी बात है। इलेवन Thousand one twenty five minus eleven thousand, यानी डिस्काउंट अमाउंट होगी वन ट्वेंटी फाइव। पैसे आ रहे हैं तो ये रहा इलेवन थाउजेंड और वन ट्वेंटी फाइव। मैंने पहले बोला कैश और बैंक डेबिट हो गए तो डिस्काउंट भी डेबिट ही होगा, कैश और बैंक क्रेडिट होंगे तो डिस्काउंट भी क्रेडिट ही होगा, सीधी बात है। नेक्स्ट, यानी ये भी कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट ट्वेंटी कंप्लीट हो गया हमारी। Twenty three, goods of rupees four thousand sold to Chandulal, ठीक है, गुड्स सोल्ड कर रहे हैं, ठीक है, ten percent T D and ten percent C D, okay. Chandulal made the payment immediately by cheque, cheque is deposited in the bank, यानी फिर से पैसे आ रहा है क्योंकि गुड्स सोल्ड हुआ है, ठीक है। अब देखते हैं ध्यान से, गुड्स वैल्यू कितनी है, फोर थाउजेंड। पहले ten percent T D minus करते हैं, यानी फोर हंड्रेड, यानी कितने बचे, थर्टी सिक्स हंड्रेड। फिर हम माइनस करेंगे टेन परसेंट सी डी, यानी थ्री सिक्सटी, थर्टी सिक्स हंड्रेड का टेन परसेंट यानी थ्री सिक्सटी, यानी आफ्टर डिडक्टिंग सी डी ये हुआ हमारा सी डी, ठीक है। तो three four three two four zero, friends I am repeating, goods value four thousand, ten percent T D यानी फोर हंड्रेड, ठीक है। तो आफ्टर डिडक्टिंग टी डी ये रहा थर्टी सिक्स हंड्रेड, फिर टेन परसेंट हम ले लेते हैं सी डी, तो थर्टी सिक्स हंड्रेड का टेन परसेंट यानी three sixty. After deducting C D हमें पैसे चेक से कितने मिलेंगे, थ्री टू फोर जीरो, यानी ये दो, ये दोनों रिकॉर्ड होंगे, number one three two four zero और नंबर टू सी डी, क्योंकि टी डी डिडक्ट होता है रिकॉर्ड नहीं होता है। तो ये रहे दोनों के दोनों फ्रेंड्स, क्लियर है फ्रेंड्स। नेक्स्ट ट्वेंटी सिक्स, ठीक है, ट्वेंटी सिक्स लेते हैं, अब इसको क्लियर कर दूं। Eighteen hundred paid to Devanshi by cheque, paid की पेड है तो फिर सीधी बात है पैसे जाएंगे, तो ये रही देवांशी एटीन हंड्रेड, ठीक है। नेक्स्ट चेक डिसऑनर हो रहा है ट्वेंटी एट को, विपुल वाला, ठीक है, तो चेक डिसऑनर हो गया, तो ये रही एंट्री विपुल वाली थी, ठीक है, ये बराबर उसको ही रिवर्स कर दिया, यानी सीधी बात है ना, ये जो मिले थे इलेवन थाउजेंड उसको ही यहाँ पे डेबिट थे, अब क्रेडिट कर दिए, यानी ये डेबिट से मिले थे तब ये डिसऑनर हुए तो क्रेडिट साइड पे डन। फिर तो डिस्काउंट का तो टोटल ही करना होता है, उसका तो बैलेंस निकालना होता ही नहीं है फ्रेंड्स, आपको पता ही है, क्लियर है। फिर बैंक का ही बैलेंस निकाल लो आप, डेबिट साइड का टोटल कर लो, बैंक कॉलम का डेबिट साइड का टोटल कर लो, उसमें से क्रेडिट साइड माइनस कर दो, यानी आपको डिफरेंस मिल जाएगा। तो ये रहा डिफरेंस, ठीक है, ये रहा।
और जून था तो कैरी फॉरवर्ड बैलेंस हमारा जुलाई में हो जाएगा। डन। तो फ्रेंड बहुत इजी था, सब छोटा था और इजी भी था। तो आप प्रैक्टिस करिएगा, कोई भी डाउट्स हो तो वैसे ही आप, वो तो मैंने बोला हुआ ही है, ठीक है। हेडिंग डालते जाओ कैश बुक, ठीक है। तो जैसे ही आपको कोई डाउट हो तो सीधी बात है मुझे मैसेज कर दीजिएगा, ठीक है friends. Have a good day.